मुंबई पुलीस के पूर्फ कमिशनर संजय पांडे को गिरफतार कर लिया गया है NSC यानि National Stock Exchange phone tapping मामले में ED ने बड़ा action लिया है ED ने पहले संजय पांडे को पूछताच के लिए बुलाया था CBI ने भी सवाल जवाब किये थे इस पूछताच के बाद संजय पांडे को गिरफतार कर लिया गया इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं आखिर ये पूरा मामला क्या था दरसल शेयर मार्केट में बड़ा नाम National Stock Exchange यानि NSE करमचारियों के phone tapping मामले को लेकर संजय पांडे की गिरफतारी हुई है इससे पहले इस मामले में चित्रा रामकरिशन को गिरफतार किया गया था इसके बाद अब इस मामले में पूर्फ पुलीस कमिशनर पर शिकंजा कसा है साल 2013 से साल 2016 तक चित्रा रामकरिशन National Stock Exchange में Managing Director थी उस समय संजय पांडे की एक कमपनी के जरिये NSC करमचारियों के phone tap का मामला सामने आया था जब ED को इस tapping की भनक लगी उन्होंने फोरण गुरेहम मंत्राले को इसकी चानकारी दी और मामले में CBI भी आक्शन में आ गई और अब उसी tapping वाले मामले में जाच और पूचताच के बाद ED ने संजय पांडे को गरफतार किया है कुछ दिन पहले चित्रा रामकरिशन की भी गरफतारी हुई थी वैसे दावा तो किया गया कि संजय पांडे की कंपनी को tapping के लिए 4.45 करोर रुपए मिले थे हालाकि इसकी पुष्टी नहीं है संजय पांडे की बात करे तो वो मुंबाई पुलीस कमिशनर से पहले महाराश्ट्र राज्य सुरक्षा निगम के प्रबंध निदेशक का पत संबाल रहे थे अप्रेल 2021 में उधव ठाकरे सरकार ने उन्हें महाराश्ट्र के डीजीपी का प्रभार दिया था हाला कि IPS रजणी सेट को महाराश्ट्र के डीजीपी निउक्त किये जाने के बाद उनसे प्रभार वापस ले लिया गया था 1986 बाच के IPS अधिकारी मुंबाई पुलीस के 76 वे पुलीस कमिशनर थे उन्होंने IPS हेमंत नगराले से कमिशनर पद का दायत व लिया था वो अभी बीते महीने 30 जून को ही रेचायर हुए हैं दरसल संजय पांडे को लेकर दो केस चल रहे हैं CBI ने पांडे से महराश्ट के पूर्व ग्रेमंत्री अनिल देशमुक से जुड़े 100 करोड की वसूली के मामले में सवाल जवाब किये तो वहीं ED ने NSC कमपनी लोकेशन घोटाले से जुड़े केस में पूछताच की है सोमवार को पहले CBI ने पांडे से पूछताच की सवाल जवाब पूरे होते ही ED वाले उन्हें अपने साथ ED दफतर ले गए देर शाम तक उनसे पूछताच चली इस मामले को लेकर CBI ने सोमवार को मुंबई के पूर्व पुलीस कमिशनर परमवीर सिंग से भी पूछताच की थी महराष्ट के पूर्व ग्रह मंत्री अनल देशमुक पर परमवीर सिंग ने आरोप लगाया था कि देशमुक ने ग्रह मंत्री रहते 100 करोड रुपे की वसूली की थी अनल देशमुक को जबरन वसूली और मनी लॉंडरिंग के आरोप में पिछले साल नवंबर में गिरफतार किया गया था तब ये भी आरोप लगा था कि सचिन वाजे के जरिये देशमुक ने मुंबई के कई बाढ़ से करीब 4,70,000 करोड रुपे कठा किये थे ऐसे में उन पर अपने पत का दुरुपयोग करने का भी आरोप लगा था नियुस्तव प्यरो